Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me why it
Radhe Radhe friends, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करती हूँ मेरा पूरा परिवार एकदम स्वस्थ और मज़े में होगा और अपने कार्यों में आगे बढ़ रहा होगा। तो यहाँ अभी सुबह का समय है और मैं नहा धोकर अभी बस अपने लिए ग्रीन टी बना रही हूँ और पूजा वगैरह भी मेरी सारी हो चुकी है। और आज संडे है तो संडे के दिन मैं कुछ स्पेशल ज़रूर बनाती हूँ। तो आज स्पेशल बनने वाला है मेरे किचन में पकोड़े। और अभी मैं सोच रही हूँ कि मैं किस चीज़ के पकोड़े बनाऊँ, क्योंकि हस्बैंड को गोभी के, आलू के और ब्रेड के, ये तीनों ही पकोड़े पसंद हैं, लेकिन वो पकोड़े बहुत कम खाते हैं, तो मैं पकोड़े बहुत कम बनाती हूँ। बाकी आलू की पकौड़ी वगैरह जैसे ध्रुव खाता है ना, तो मैं उसके लिए थोड़ी बहुत कभी ना कभी बना देती हूँ। और मैंने यहाँ पे आलू, गोभी और प्याज तीनों को अच्छे से कट कर लिया है। तो गोभी मैंने सारा नहीं डाला है और एक फूल लेकर आए थे हस्बैंड गोभी का, वो मेरा देखिए 3 टाइम बन गया है। रात भी मैंने गोभी बनाई थी तहरी में डालकर, और अभी मैं गोभी के पकोड़े बना रही हूँ। और अभी इतनी गोभी बच गई है कि मैं शाम को आराम से सब्ज़ी भी बना सकती हूँ उसकी। तो पेड़ जो गोभी का फूल था ना, वो काफ़ी बड़ा था, तो इसलिए इतना ज़्यादा यूज़ नहीं हुआ। तो मैंने यहाँ पे बेसन में सभी मसाले डाल के और बस मैंने ग्रीन चिली बहुत कम डाली है और रेड चिली तो बिल्कुल ही नहीं डाली है। और बस इसको मैं ऐसे ही गोभी को छोटे छोटे स्लाइसेस में मैंने देखिए कट कर लिया है। और बस और मैं पकोड़े बना रही हूँ सरसों के ऑयल में, क्योंकि रिफाइंड ऑयल ना मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान करता है और मतलब एक इचिंग सी होती है बॉडी में, तो इसलिए मैं रिफाइंड ऑयल बहुत कम यूज़ करती हूँ। और अभी पिछले दिन मैंने पिछले कुछ लास्ट दिनों में मैंने जो भी रिफाइंड ऑयल में चीज़ें बनाई थी ना, तो उससे मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। तो फिर मैंने अभी सरसों ऑयल यूज़ करना फिर से शुरू कर दिया है। तो कभी कभी मन करता है कि रिफाइंड ऑयल में पूरियाँ और पराठे वगैरह खाने का, तो बस वैसे ही मैंने बना लिए थे, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ उससे। तो बस मैंने अभी यहाँ पे सरसों ऑयल में ही ब्रेड और ये मैंने थोड़े से ना ब्रेड पकोड़े भी बना लिए हैं। तो ये ब्रेड रखे हुए थे, काफ़ी दिन हो गए थे इन्हें रखे हुए। ये ब्राउन वाली ब्रेड है, तो मैंने इसको छोटे छोटे स्लाइसेस में कट करके और जो बेसन है, इस बेसन में मैंने थोड़ा सा मैदा डाल दिया है और थोड़ा सा डाल दिया है फूड कलर, इससे इसका कलर बहुत अच्छा हो गया है और एकदम बाज़ार वाले ब्रेड पकोड़े बन रहे हैं, बहुत अच्छे लगते हैं खाने में।
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily.
Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I
और पकोड़े बन ही चुके हैं लगभग, बहुत थोड़े बनाए मैंने ब्रेड पकोड़े। और ये देखिए गर्मा गर्म गोभी के और ब्रेड के पकोड़े बनकर तैयार हैं। तो आ जाइए आप सब भी। और अभी हस्बैंड आ चुके हैं और चाय भी बन गई है। तो बस अभी हम लोग अपना ब्रेकफास्ट एंजॉय कर रहे हैं। और यहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा है, तो उत्तराखंड भी है फिर जहाँ पे मैं रहती हूँ तो, और सुबह के टाइम में तो बहुत ज़्यादा ठंड होती है। तो बस मैं थोड़ा सा यहाँ पे सूट कर रही थी आप सबको खिलाने के लिए। तो ये लीजिए, आप सब भी खा लीजिए गर्मा गर्म bread pakoda. और अभी हो चुका था यहाँ पे दोपहर का टाइम, तो बस मैं अभी लंच की तैयारी कर रही हूँ। और लंच में आज मैं बनाने वाली हूँ हरी प्याज की सब्ज़ी। तो सीज़न की पहली हरी प्याज मेरे घर पे आई है अभी, और हस्बैंड कुछ ज़्यादा ही ले आए थे। तो अभी कल मेरा मंडे का फास्ट रहेगा, तो फिर मैंने सोचा कि ये ख़राब हो जाएगी, तो इसलिए इसकी मैं पूरी की सब्ज़ी बना लूँगी। और बनाई भी नहीं है इस बार मैंने हरी प्याज की सब्ज़ी, बहुत बहुत अच्छी लगती है खाने में। तो अभी चल रहा है माघ का महीना, और माघ का जो महीना होता है ना वो महिलाओं के लिए तो स्पेशल होता ही है, और साथ ही साथ हमारे घर की सुख समृद्धि और हर चीज़ को पाने के लिए एक बहुत ही उत्तम और बहुत ही एक अच्छा समय होता है ये। अगर आपके मन में किसी भी प्रकार की कोई भी मनोकामना है या कुछ भी है, आप भोले बाबा की भक्ति करके उसे पा सकती हैं। और बहुत ही अच्छे और बहुत ही पावन ये दिन माने जाते हैं। और हिंदू शास्त्रों में भी माघ के महीने को बहुत ही शुद्ध और बहुत ही मतलब बहुत ज़्यादा ख़ास इस समय को माना जाता है। और भोलेनाथ जी अपने जो भी भक्तजन होते हैं, जिस प्रकार से भी उनकी पूजा भक्ति करते हैं तो उनको मनवांछित फल देते हैं। और मैंने ये चीज़ बहुत बहुत ज़्यादा नोटिस की है अपनी लाइफ में कि माघ का महीना एक ऐसा महीना होता है कि ये सुहागन महिलाओं के लिए तो कि अगर वो जो भी कुछ मांगे ना भोलेनाथ जी से, वो उन्हें बहुत बहुत ही जल्दी से ही दे देते हैं। और अभी जैसा कि शिवरात्रि आने वाली है 18 फरवरी को, तो सभी को बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार रहता है शिवरात्रि का, और मुझे भी रहता है साथ में। तो शिवरात्रि का जो महीना होता है ना माघ का, ये सुहागन महिलाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल माना जाता है और उनकी सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं अगर वो सुबह उठकर भोलेनाथ जी की पूजा आराधना करती हैं तो। मैं तो अपना साल का 12 महीने का व्रत रखती हूँ भोलेनाथ जी का, आप सभी को पता है जितने भी मेरे पुराने व्यूअर्स हैं। और मैं हमेशा से ही अपनी पूजा पाठ भक्ति सभी आप चीज़ को आप सभी को दिखाती हूँ।
और मैं तो आप सबसे भी कहती हूँ कि आप भी अगर किसी चीज़ को लेके परेशान हो अपने घर में तो आप भोलेनाथ जी का व्रत करिए और बहुत ही अच्छा होता है। और मतलब जो भी चीज़ आप अपने दिल से चाहो वो सारी चीज़ें मिलती हैं। भोलेनाथ जी बहुत ही बहुत ही दयालु होते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप सभी से मैं बातें करते करते सारी तैयारियाँ मैंने कर ली हैं खाने की। और जो हरी प्याज है ना वो बहुत ही बहुत ही अच्छी दिख रही थी, मतलब एकदम ग्रीन ग्रीन। तो ग्रीन सब्जी तो वैसे भी बहुत अच्छी होती है हमारे शरीर के लिए। तो आज बहुत टाइम के बाद मैं हस्बैंड को आलू और हरी प्याज की सब्ज़ी खिलाने वाली हूँ। तो थोड़ी सी गोभी भी रखी थी तो वो भी मैंने काट ली और साथ में सरसों का ऑयल डाल दिया है थोड़ा सा, और इसमें डाल दिया है मैंने हींग और थोड़ा डाल दिया है जीरा। और इसकी जो हरी प्याज है ना, ये हरी प्याज की और भी कई तरीके की रेसिपी बनती है, तो मैं आप सबसे शेयर अगर कर पाई तो ज़रूर करूँगी। और यहाँ पे मैंने चॉप कर किया हुआ लहसुन, प्याज और हरी मिर्च को भी ऐड कर दिया है और इसको मैं थोड़ा अच्छे से भून लूँगी। उसके बाद मैंने थोड़े से मटर के दाने भी ले लिए हैं। तो सब्ज़ी को और ज़्यादा हेल्दी और यमी टेस्टी बनाने के लिए मैंने मटर डाल दिया है और उसके ऊपर से डाल दिया है एक चॉप करके टमाटर। और टमाटर को ज़्यादा भूनना नहीं है, बस ऐसे ही ये गल जाएगा अपने आप ही। और साथ में मैंने जो भी गोभी और आलू कट करके रखे थे वो भी मैंने ऐड कर दिए हैं। और गोभी आलू को मैं थोड़ी देर अच्छे से पका लूँगी। और मुझे थोड़े बहुत इसमें स्लाइसेस मोटे मोटे लग रहे थे क्योंकि ये बिना पानी से गलेगी सब्ज़ी, और जो भी ग्रीन प्याज है उसी के पानी से गल जाएगी। तो मैंने जो आलू के स्लाइसेस थे ना थोड़े से और छोटे छोटे करके काट दिए हैं। और अब मैं ऐड कर दूंगी इसमें ग्रीन प्याज। और ग्रीन प्याज जो होती है ना वो अपने आप में ही बहुत टेस्टी होती है और इसकी बहुत सारी रेसिपी बनाई जाती हैं घरों में। पकोड़े और कढ़ी भी बनाते हैं कुछ लोग इसको पीस के, और इसकी ग्रेवी भी बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने यहाँ पे थोड़े थोड़े मसाले ऐड कर दिए हैं। तो मसालों में मैंने डाला है कोरिएंडर पाउडर, हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा डाल दिया अमचूर पाउडर टेस्ट के लिए बस। और बस इसको मैं अभी ऐसे ही चला के धीरे धीरे, और बस ये स्लो फ्लेम पे आराम से पक जाएगी और मैं इसको ढक के अभी पका लूँगी।
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't
तो आज मैंने ध्रुव को नहलाया था तो कपड़े बहुत सारे हो गए थे, तो मैंने सोचा अभी धो देती हूँ। और मॉर्निंग में ज़्यादा सुबह उठ के कपड़े धोना मेरे लिए बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि ध्रुव उठ जाता है मशीन की आवाज़ से। तो बस मैंने अभी मशीन भी लगा दी है और जो भी कपड़े हैं वो धुल जाएंगे। और सुबह सुबह ही मतलब जल्दी अर्ली मॉर्निंग ही मैं इन्हें सूखने के लिए डाल दूँगी, तो सुबह का जो काम है वो मेरा आसान हो जाएगा। और यहाँ पे सब्ज़ी बनकर तैयार है, तो मैंने इसको बर्तन में निकाल के भी रख दिया है और थोड़े से चावल बना लिए हैं और साथ में बनाऊंगी रोटियाँ। तो अभी हस्बैंड कहीं गए हुए हैं तो वो आ जाएंगे तो फिर हम रोटियाँ बना लेंगे। तो चलिए इस वीडियो का करूँगी यहीं पे एंड, और आप सबसे मिलूँगी कल के एक अच्छे से ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए और इसी तरह से चैनल पर बने रहिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलूंगी एक अच्छे से ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, खुश रहिए, मस्त रहिए।